यदि आप भी बिहार के सरकारी स्कूल में किसी भी क्लास में, चाहे आप नाइन्थ, टेंथ, एलेवेंथ, ट्वेल्थ किसी भी क्लास में स्टडी कर रहे हैं, यहाँ तक कि जो विद्यार्थी अभी एलेवेंथ में आवेदन किए जिनका भी नामांकन भी नहीं हुआ है, उनके लिए भी यहाँ पे शिक्षा विभाग के तरफ से अपडेट जारी किया गया आपके attendance को लेकर। ठीक है, तो चाहे आप नाइन्थ के विद्यार्थी हैं, टेंथ के, एलेवेंथ के, ट्वेल्थ के, नया जो आपका मैट्रिक इंटर बोर्ड एग्जाम 2025 होगा या ग्यारहवीं या नौवीं की वार्षिक परीक्षा जो, जो 2025 में आयोजित होगा, उसके लिए उपस्थिति की क्राइटेरिया क्या है, इस अपडेट से आपको क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए जानकारी दिया जा रहा है, शिक्षा को लेकर सख्ती, राज्य में 10 माह में 24 लाख बच्चों का स्कूल से नाम काटा गया। बताया जा रहा है कि स्कूल में 90% उपस्थिति नहीं रहने पर प्रधानाचार्य और शिक्षकों पर कार्रवाई। आप समझिए, आपके प्रधानाचार्य और शिक्षक पर कार्रवाई हो रहा है तो लोग आप पे कार्रवाई करेंगे ही। आगे की तरफ बताया जा रहा है कि सरकारी स्कूल में गर्मी की छुट्टी के बाद एक बार फिर से पढ़ाई शुरू हो गई है। हालांकि पहले दिन ज्यादातर स्कूल में बच्चों की उपस्थिति कम रही। गर्मी की छुट्टी के बाद स्कूल के बच्चों की उपस्थिति 90% अनिवार्य कर दी गई है। शिक्षकों की उपस्थिति भी 100% होनी अनिवार्य है। जिला शिक्षा पदाधिकारी संजय कुमार ने बताया कि स्कूल में 90% उपस्थिति नहीं रहने पर प्रधानाचार्य और शिक्षकों पर नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। इसको लेकर स्कूल के शिक्षकों और प्रधानाचार्य की जिम्मेवारी बढ़ गई है। पहले से लागू निर्देश के अनुसार 3 दिन से अधिक बिना बताए स्कूल नहीं आने वाले बच्चों के अभिभावक से स्कूल प्रबंधन द्वारा फोन पर स्कूल नहीं आने का कारण पूछा जाता है। 7 दिन तक स्कूल नहीं आने पर अभिभावक को नोटिस भेजा जाता है और बिना जानकारी के 15 दिन तक स्कूल नहीं आने वाले बच्चों का रजिस्टर से नाम काट दिया जाता है। इसके बाद दोबारा नाम लिखा लिखवाने के लिए प्रॉपर कारण के साथ अभिभावक को शपथ पत्र अर्थात कि एफिडेविट के साथ देना होता है, तब जाकर नामांकन वापस रजिस्टर में दर्ज होता है। अब आगे की तरफ देखिए, यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा है, सरकारी स्कूल में बच्चों के लिए 75% attendance अनिवार्य। सरकारी स्कूल में 75% attendance अनिवार्य और बिना कारण बताए 15 दिन तक उपस्थित नहीं रहने वाले बच्चों का नाम काटने का सिलसिला जारी है। जुलाई 2023 से इस वर्ष 13 अप्रैल तक, मतलब कि 2024 में 13 अप्रैल तक, यानी 10 महीने में पूरे बिहार से कक्षा 1 से 12वीं तक 23 लाख से अधिक विद्यार्थियों का नाम काटा गया है, जिसमें 4 लाख से अधिक परीक्षार्थियों ने री एडमिशन करा लिया है। वहीं पटना जिला का यहाँ पे आंकड़ा दिया जा रहा है कि 9th से 12वीं तक के भी बच्चों का नाम काटा जा रहा है। यहाँ पे देखिए पूरा डिटेल है। देखिए 9वीं से 12वीं तक का यहाँ पे बताया जा रहा है कि 4 लाख से अधिक विद्यार्थियों का नाम वगैरह काटा गया, सिर्फ 9वीं से लेकर 12वीं तक। अब यहाँ पे आपको क्लियर हो गया कि जो attendance का क्राइटेरिया है, चाहे आप नाइन्थ, टेंथ, एलेवेंथ, ट्वेल्थ किसी भी क्लास में स्टडी कर रहे हैं तो आपको अपना 75% उपस्थिति पूरा करना ही है। अगर आप स्कूल कॉलेज नहीं जाते हैं तो 7 दिन तक आपका वेट किया जाएगा। उसके बाद जो है आपके गार्जियन के पास फोन वगैरह करके पूछा जाएगा क्या कारण है कि आपके बच्चे स्कूल नहीं आ रहे, उनका नामांकन है।
उसके बाद भी अगर आप स्कूल में नहीं पहुंचते तो पंद्रह दिन तक वेट होगा और पंद्रह दिन तक आप स्कूल में नहीं पहुंचेंगे तो आपका नाम वगैरह काट दिया जाएगा। अगर किसी विद्यार्थी का नाम कट गया तो वो री नामांकन भी करा सकता है। उसके लिए क्या है कि आपको शपथ पत्र अभिभावक से भरवा कर एक देना होता है, जिसमें बताना होता है कि अब से आप स्कूल कॉलेज मतलब आकाश वगैरह नहीं करेंगे, अब आप अपना क्राइटेरिया जो है पचहत्तर परसेंट हाजिरी का वो पूरा करेंगे। और आपका मंथली एग्जाम वगैरह भी अब शुरू हो गया इस मंथ से। मान लीजिए जो नाइन्थ में है, इलेवेंथ में है, जिनका इलेवेंथ में अभी नामांकन नहीं हुआ है, उनके लिए भी अपडेट आया है। मैं आइए वो भी आपको दिखा दे रहा हूं। अभी स्कूल कॉलेज नहीं जाते तो आपका वार्षिक परीक्षा चाहे आगे रजिस्ट्रेशन की शुरुआत होगा तो उस समय बोला जाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। अगर आप मैट्रिक इंटर के परीक्षार्थी हैं तो आपका अगर मान लीजिए मंथली एग्जाम वगैरह नहीं देते हैं, स्कूल कॉलेज नहीं जाते हैं, तब आपका जो आगे फॉर्म वगैरह भराएगा तो उस समय आपको समस्या की सामना करना पड़ सकता है। तो अगर आप मैट्रिक इंटर बोर्ड एग्जाम 2025 में सम्मिलित होने जा रहे हैं तो कम से कम हर एक मंथ जो एग्जाम होगा मंथली एग्जाम उसमें जरूर सम्मिलित हो जाइएगा। अब यहाँ पे देखिएगा शिक्षा विभाग की तरफ से जारी यहाँ पे अपडेट है, बताया जा रहा है कि आपका स्कूल वगैरह खुल गया है और यहाँ पे नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं सबके लिए यहाँ पे क्लासेज वगैरह शुरू कर दिया गया है। यहाँ पे स्पष्ट रूप से देखिए जानकारी दिया जा रहा है। यहाँ पे आगे की तरफ बताया गया कि ठीक है नौवीं, दसवीं और ग्यारहवीं, बारहवीं के विद्यार्थी तो क्लास करेंगे, लेकिन जो विद्यार्थी अभी दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण किए हैं, जो मान लीजिए ग्यारहवीं अभी ओएफएसएस के पोर्टल पर आवेदन किए हैं, उनका तो अभी नामांकन वगैरह नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी देखिए कितना शिक्षा विभाग सख्त है। बता रहा है कि अगर आप ग्यारहवीं में हैं, मतलब कि दसवीं की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण कर लिए हैं, तो जहां से आप दसवीं उत्तीर्ण किए हैं वहां पर जाकर ग्यारहवीं की आप पढ़ाई कर सकते हैं। मतलब भले ही आपका नामांकन बाद में होते रहेगा, मेरिट लिस्ट आएगा तो आप नामांकन वगैरह कराइएगा, लेकिन क्लास क्योंकि पचहत्तर परसेंट उपस्थिति आपका पूरा करना है, तो जहां से भी आप दसवीं उत्तीर्ण किए हैं, अगर आप ओएफएसएस के पोर्टल पर आवेदन कर दिए हैं तो आप जाकर वहां पे क्लास वगैरह कर सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि शिक्षा विभाग जो है attendance वगैरह की क्राइटेरिया पूरा करने के लिए कितना सख्त है। यहाँ पे आपने देखा कि अगर जो नाइन्थ टेंथ के विद्यार्थियों का तो क्लास चल ही रहा है, नाइन्थ टेंथ ट्वेल्व का क्लास चल रहा है, अब सबका मंथली एग्जाम भी शुरू हो गया, लेकिन उसके साथ साथ जो विद्यार्थी इलेवेंथ के हैं, जो अभी जिनका नामांकन नहीं हुआ है, सिर्फ आवेदन किए, उनको भी शिक्षा विभाग निर्देश दे दिया है कि जहां से आप दसवीं किए हैं वहां पर जाकर अपना उपस्थिति सुनिश्चित कीजिए, अपना attendance वगैरह क्राइटेरिया सुनिश्चित कीजिए और पढ़ाई वहां पे भी होगा, जाकर अपना क्लासेज वगैरह कीजिए। अगर बात करें तो नए सत्र 2024 से 25 तक भी आपका उपस्थिति में कोई भी छूट वगैरह नहीं दिया गया है। पचहत्तर परसेंट उपस्थिति की क्राइटेरिया फिर से लागू है, आपका पिछले साल के जैसा इस साल भी लागू है। आपको मंथली एग्जाम वगैरह में सम्मिलित होते रहना है अगर आप मैट्रिक इंटर बोर्ड एग्जाम 2025 के परीक्षार्थी हैं। अगर आप नहीं सम्मिलित होते हैं, ना ही आप मंथली एग्जाम में सम्मिलित होते हैं और ना ही अपना attendance की क्राइटेरिया पूरा करते हैं, तो आपका नामांकन वगैरह भी रद्द किया जाएगा। और दोबारा नामांकन के लिए आपको अपने विभाग से जो है एक आपका शपथ पत्र आता है उसको भरवा कर जमा करना होगा, तब आपका फिर से री एडमिशन होगा। उम्मीद कर रहा हूं आज का अपडेट को मैं आपको क्लियर समझाने का प्रयास किया हूं। जैसे ही कोई अगला अपडेट आएगा शिक्षा विभाग की तरफ से या बिहार बोर्ड की तरफ से, उसकी जानकारी आप जानते हैं इस चैनल पर अपडेट कर दिया जाएगा। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।